हेलो दोस्तों, हम लोगों ने इससे इसके फर्स्ट वीडियो में एक से फिफ्टी तक का आंसर किया था। अब हम आगे बढ़ने वाले हैं और इस वीडियो में हम फिफ्टी वन से हंड्रेड तक के क्वेश्चन को देखने वाले हैं और उसका आंसर क्या होगा वो देखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इक्यावन क्वेश्चन नंबर, मध्यकाल की सरकार एक समग्र संरचना थी, ये विलय था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, फारस, अरब, तुर्क, मंगोल, भारतीय तत्वों का। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बावन, प्रथम भारतीय शिक्षा आयोग की नियुक्ति किसने और किस वर्ष की? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, Lord Ripon ने वर्ष अठारह सौ बिरासी में की। नेक्स्ट क्वेश्चन, भू राजस्व की अस्थायी बंदोबस्त एवं रैयतवाड़ी क्रमशः रैयतवाड़ी प्रणाली क्रमशः शुरू की गई। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बंगाल तथा मद्रास में। ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर होगा। आधुनिक भारत के इतिहास की निम्नलिखित घटनाओं को कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। आप लोगों को कमेंट में करना है सही आंसर कि क्या होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य भूटान के साथ सीमा नहीं बांटता है? तो इसका बहुत ही इजी क्वेश्चन का आंसर है, इसका आंसर हो जाएगा बिहार। नेक्स्ट, निम्न में से भारत के किस भाग में सामान्यतः प्रवाल द्वीप पाए जाते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा B, option number B, Lakshadweep के निकट। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने ब्रिटिश भारत में प्रांतीय स्वायत्तता शुरू की? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, भारत सरकार अधिनियम 1935। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में प्रिंटिंग प्रेस किसने और कब शुरू की? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पुर्तगालियों ने उन 1550 में स्टार्ट की थी, तो ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है। नेक्स्ट, भारत में निम्न में से किस तटीय प्रदेश में उत्तर पूर्वी मानसून से वर्षा होती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कोरोमंडल तट। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा कथन पृथ्वी के गति के संदर्भ में सत्य है? तो इसमें देखिए दोनों जो ऑप्शन दिया हुआ है वन और टू, पृथ्वी अपनी धुरी पर पश्चिम से पूर्व घूर्णन के कारण मौसम परिवर्तन होता है, तो ये गलत है। और ऑप्शन नंबर दो, पृथ्वी के सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने के कारण धरती पर रात व दिन घटित होती है, ये भी गलत है। यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वन व दो दोनों असत्य है।
क्वेश्चन नंबर 61 में भारतीय उपग्रह श्रृंखला इनसेट एक उदाहरण है। तो इसका सही आंसर होगा सी, ऑप्शन नंबर सी, मौसम विज्ञान संबंधित उपग्रह। नेक्स्ट 62, निम्न में से कौन सा विशेष लक्षण नर्मदा नदी के लिए उपयुक्त है? तो इसका सही आंसर होगा संरचनात्मक मूल्य, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट, भारतीय जनगणना 2011 के अनुसार किस भारतीय राज्य में ऋणात्मक जनसंख्या वृद्धि दर दर्ज की गई है? तो इसका सही आंसर होगा option number D, Nagaland. Next, निम्न में से कौन सा कथन भारत की लेटराइट मृदा के संदर्भ में सत्य है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, केवल एक सत्य है। पहला नंबर में दिया हुआ लेटराइट मृदा उच्च ताप व भारी वर्षा वाले क्षेत्र में विकसित होती है। दूसरा, लेटराइट मृदा जैविक समृद्ध होती है वह पश्चिम बंगाल, असम व उड़ीसा में पाई जाती है। तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि पश्चिम बंगाल, असम और उड़ीसा में ही पाई जाती है, इसलिए क्वेश्चन नंबर आ, इसका ऑप्शन नंबर टू गलत है, यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट, निम्न में से किस क्षेत्र में जल का उपयोग भारत में सर्वाधिक है? तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इसमें सबसे ज़्यादा कृषि क्षेत्र में किया जाता है और आपको पता ही है कि भारत एक कृषि प्रधान देश है, तो कृषि के लिए जल का उपयोग सबसे अधिक होता है। नेक्स्ट, भारतीय जनगणना 2011 के अनुसार निम्न में से किस भारतीय राज्य में नगरों की संख्या सर्वाधिक है? तो इसमें सबसे ज़्यादा हो जाएगा ए, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की जनसंख्या भी अधिक है और नगरों की संख्या भी इसमें अधिक ही होगी, इसलिए इसका आंसर ए है। क्वेश्चन नंबर 67, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा आप लोग का बी नंबर, अनुच्छेद 22.2 संसद विधि द्वारा उन परिस्थितियों का निर्धारण कर सकेगी जिनके अंतर्गत तीन माह के अधिक निरुद्ध किया जा सकेगा। तो ये वाला ऑप्शन इसके लिए सही होगा जो कि सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा वाद जमींदारी व्यवस्था से संबंधित है? तो इसका सही आंसर कंफ्यूजन में है, डाउट में है, तो इसको आप डाउट में रखेंगे और जिसको भी अगर आंसर पता हो कंफर्म तो वो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद राज्य विधानसभा के आंग्ल भारतीयों के प्रतिनिधित्व से संबंधित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 333। क्वेश्चन नंबर 70, या किसने कहा कि न्यायिक सक्रियतावाद को न्यायिक जोखिमवाद नहीं होना चाहिए? तो इसका सही आंसर है ओ ए ऑप्शन नंबर न्यायमूर्ति S A S Anand. Next, लोक संघ लोक सेवा आयोग राज्य की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए सहमत हो सकता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, राज्यपाल की मांग और राष्ट्रपति की संतुति पर। क्वेश्चन नंबर 72, भारत में नियोजन के संदर्भ में क्या सत्य है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा, आप देख सकते हैं क्वेश्चन, तो इसका सही आंसर है बी ऑप्शन नंबर सभी सत्य है, यानी जो भी इसमें दिया हुआ है संदर्भ सभी सत्य है, तो इसका आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर 73, नगर पालिका का सदस्य चुने जाने के लिए कोई व्यक्ति निर्हित नहीं होगा। तो इसका सही आंसर होगा ए, 21 वर्ष की आयु सीमा पर। अगर वो 21 वर्ष की आयु सीमा पर हो तो उसे निर्हित नहीं किया जा सकता है, उसको डिस्क्वालीफाइड नहीं किया जा सकता है। Question number 74, democracy and development in India from socialism to pro business नामक पुस्तक किसने, किस लेखक ने लिखा? ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी, अतुल कोहली। सुशासन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य नहीं है? तो इसका सही आंसर है बी ऑप्शन नंबर धार्मिकता एवं भावुकता। क्वेश्चन नंबर 76, भारत में कर निर्दिष्टीकरण के संवैधानिक प्रावधानों के तहत निम्न में से कौन सा कर है जो पूरी तरह से राज्यों द्वारा लगाया और वसूला जाता है? जो पूरी तरह राज्यों द्वारा लगाया और वसूला जाता है उसमें भू राजस्व ही आता है, जो ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर होगा।
पंचायतों की वित्तीय अवस्था का मूल्यांकन करने के लिए वित्त आयोग के गठन का प्राधिकार किसको प्राप्त है? तो इसमें हो जाएगा राज्य के गवर्नर के। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 78, भारतीय राजकोषीय संघवादी व्यवस्था में संसाधनों का केंद्र द्वारा राज्यों को आवंटन किया जाता है। वर्तमान में निम्न में से कौन सा संसाधनों के आवंटन का एक माध्यम नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, गाडगिल सूत्र के अंतर्गत योजना कार्यान्वयन के लिए स्थानांतरण। नेक्स्ट 79, निम्न में से कौन सा क्रम सही है जिसमें दर्शित विकास के मापकों को प्रभावित किया गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्रति व्यक्ति आय, फिर पी क्यू एल आई। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट, भारत के केंद्रीय बजट में राजकोषीय घाटे का तात्पर्य होता है। तो इसका सही आंसर होगा बी, राजकोषीय घाटा बताता है कि सरकार को अपने खर्चे को पूरा करने के लिए कितने और पैसों की ज़रूरत है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी। 81 में भारत की दूसरी पंचवर्षीय योजना डैश द्वारा विकसित एक आर्थिक मॉडल पर आधारित थी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। 82 भारत में शीर्षक पंक्ति वाली मुद्रास्फीति आधारित होती है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक। 83 इसमें चार राज्य दिया गया है, तो इसका सही आंसर है गुजरात, बी। नेक्स्ट 84 देश के 29 राज्यों, 6 संघ राज्य क्षेत्रों के 312 शहरों कस्बों में आच्छादित भारतीय सरकार के राजनीति वायु राष्ट्रीय वायु गुणवत्ता मॉनिटरिंग कार्यक्रम के अंतर्गत निम्न में से किस मिश्रण को सभी जगहों पर नियमित मॉनिटरिंग के लिए चिन्हित किया गया है? तो इसका सही आंसर है सी, ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा एक संस्था ब्रेटन वुड्स संस्थानों से संबंधित नहीं है? तो इसमें ऑप्शन नंबर ए संयुक्त राष्ट्र हो जाएगा सही आंसर। नेक्स्ट, हिग्स बोसान को इससे भी जाना जाता है। तो इसका सही आंसर है सी, गॉड कण के नाम से। नेक्स्ट नंबर 87।
नाइन्टी नंबर क्वेश्चन में निम्नलिखित में से कौन सा कीट नहीं है? तो इसका सही आंसर होगा मच्छर। नेक्स्ट नाइन्टी वन में प्रकाश उत्सर्जक डायोड के कार्य करने का सिद्धांत है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी विद्युत दीप्ति। 92 नंबर में निम्न में से कौन सा विद्युत चुंबकीय तरंग का उदाहरण नहीं है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी पराध्वनिकीय तरंग। नेक्स्ट 93 नंबर में फैक्स एवं इलेक्ट्रॉनिक मेल प्रेषण में प्रयुक्त सूचना संकेत का रूप होता है। तो इसका सही आंसर होगा analogue signal, option number C. Question number 94, पौधे के द्वारा ली जाने वाली नाइट्रोजन का रूप है। तो इसका सही आंसर होगा option number A nitrate. Question number 95, quantum सूचना का मूल मात्रक है। तो इसका सही आंसर होगा क्यूबिट, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट 96, मेक संगणना सेवा सम्मिलित नहीं करती है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी विद्युत चुंबकीय वर्णकरण आवंटन। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैक्रोनी गेहूं का वानस्पतिक नाम है। तो इसका सही आंसर होगा option number B Triticum durum. Next 98 में प्रथम शाक शाकनाशी का विश्व उत्पादन में, तो इसका सही आंसर होगा option number C two four D. Ninety nine number का क्वेश्चन, मूंगफली का अत्यधिक हानिकारक रोग है। तो इसका ऑप्शन होगा सही ऑप्शन डी आर्द्र पतन। सबसे लास्ट क्वेश्चन सौवा नंबर क्वेश्चन, मक्का आलू गन्ना मूंग फसल चक्र उदाहरण है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए थ्री वर्षीय उदाहरण। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। नेक्स्ट हम लोग जीएस पेपर टू का आंसर देखेंगे नेक्स्ट वाले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।